नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सुपर आईएएस पर। So in a major major positive news for the Indian steel industry, government of India के द्वारा जो स्टील और आयरन ओर के एक्सपोर्ट्स के ऊपर ड्यूटीज को इम्पोज किया गया था आज से लगभग छः महीने पहले, उनको अब हटा दिया गया है, जिसके चलते यहाँ पे जो ऑलरेडी हमारे एक्सपोर्ट्स हैं वो बढ़ने शुरू हो चुके हैं। और बड़ी बात यह भी है कि china के द्वारा भी यहाँ से जो इम्पोर्ट्स हैं इंडियन आयरन ओर के, उसमें भी हमें वृद्धि देखने को मिली है। बल्कि आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे इसकी कवरेज द हिंदू बिजनेस लाइन के द्वारा करी गई है। Export duty on steel and iron ore has been removed. और जो यहाँ पे आयरन और स्टील इंडस्ट्री के जो यहाँ पे एसोसिएशंस हैं उनके द्वारा इस फैसले की काफ़ी ज़्यादा तारीफ भी करी गई है। बल्कि ये फैसला इतना अहम है, इतना इंपॉर्टेंट है कि जो china का लीडिंग न्यूज़पेपर है ग्लोबल टाइम्स के नाम से, उसके द्वारा भी इसको कवर किया गया है। India reverses tariff hikes on iron ore exports as domestic over supply was hurting the producers. तो जानेंगे पूरी स्टोरी यहाँ पे क्या है, किस वजह से india के द्वारा जो टैरिफ हाइक्स थे उनको लगाया गया था एक्सपोर्ट्स के ऊपर, एंड किस तरीके से, किस वजह से आज india ने उन एक्सपोर्ट ड्यूटीज को रिमूव किया है, उसको भी समझा जाएगा। आइए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है anirudh. यदि आप लोग इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड करना चाहते हैं तो यहाँ पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। ऑल राइट, सो आज से लगभग छह महीने पहले, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, 23 मई 2022 की ये वाली खबर है। Steel industry is hit as government imposes export duty to check the elevated prices. आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि क्योंकि द गवर्नमेंट वांटेड कि डोमेस्टिकली हम लोग स्टील की जो अवेलेबिलिटी है उसको इंप्रूव करना चाहते हैं, जो स्टील प्राइजेस बहुत तेजी से बढ़ रहे हैं उसको स्टेबलाइज करना चाहते हैं, तो गवर्नमेंट के द्वारा एक 15% का एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाया गया था on a range of finished steel products. बल्कि अगर आप देखें तो 15% का एक्सपोर्ट ड्यूटी हमने पिग आयरन पर भी लगाया था। इसके अलावा अगर आप देखें तो रॉ मटेरियल साइड पे गवर्नमेंट के द्वारा जो एक्सपोर्ट ड्यूटी थी वो भी यहाँ पे काफ़ी बढ़ा दी गई थी। कुछ आइटम्स जिन पे एक्सपोर्ट ड्यूटी 30% के आसपास थी उसको बढ़ाते हुए 50% कर दिया गया और कुछ आइटम्स पे एक्सपोर्ट ड्यूटी को 58% भी बढ़ा दिया गया था। इसका हमें जो इम्पैक्ट है वो इमीडिएटली देखने को मिलना शुरू हो चुका था। As you can see over here, ये डेटा सामने आया था सितंबर में कि अगस्त अगस्त के महीने में जो india के आयरन और एक्सपोर्ट्स थे they had come down by almost 60%, slowing demand in various export markets, primarily China, because वहां पर जो आउटलुक थी स्टील की डिमांड की वो काफ़ी कम हो चुकी थी, वहां पे चल रही प्रॉपर्टी क्राइसिस के चलते, और india में भी यहाँ पर कहीं ना कहीं क्योंकि एक्सपोर्ट ड्यूटीज लगा दी गई थी तो इसके जो एक्सपोर्ट्स थे वो काफ़ी ज़्यादा गिर चुके थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि China almost saw a 70% drop in exports from India, Korea saw a 77% exports for the period under review, Brazil में 26%, इंडोनेशिया में 14%, इटली 16%, नेपाल 23%, ओमान 84% और वियतनाम 37% की हमें गिरावट देखने को मिली थी। ऑब्वियसली इसका जो इम्पैक्ट था वो India के जो स्टील के एक्सपोर्टर्स थे उनको भारी तरीके से देखना पड़ रहा था। उसके बाद अगर आप देखें तो सिचुएशन और भी बिगड़ चुकी थी, बिकॉज अक्टूबर महीने में, नवंबर महीने में अक्टूबर का डेटा सामने आया था जो कि बता रहा था कि India के जो आयरन और एक्सपोर्ट्स हैं वो ऑलमोस्ट ज़ीरो को टच कर चुके हैं और हालात और भी ज़्यादा ख़राब हो चुके थे हमारे एक्सपोर्टर्स के लिए। लेकिन अगर आप देखें तो जो हमारा उद्देश्य था वो ये था कि हम लोग यहाँ पे स्टील के प्राइजेस को स्टेबलाइज करने का प्रयास कर रहे थे and the government was effectively able to do that. छः महीने के इस पूरे के पूरे गैप के अंदर the government had actually brought down the steel prices from 93,000 rupees per ton to almost 57,000 rupees per ton, यानी कि हमें 40% की गिरावट देखने को मिली। तो गवर्नमेंट का जो यहाँ पे एनविसाज किया हुआ आउटकम था वो हमें देखने को मिला कि जी हाँ, स्टील प्राइजेस को हमने स्टेबलाइज कर लिया है, यानी कि इन्फ्लेशन को हमने यहाँ पे काबू में ला लिया है। उसके बाद खबर सामने आती है नवंबर 19, आज से लगभग पाँच छः दिन पहले, कि गवर्नमेंट के द्वारा एक बहुत ही कैलकुलेटेड फैसला लिया गया to cut the export duty on steel and iron ore. और इसमें भी अगर आप देखें तो कैटेगरी वाइज यहाँ पे एक्सपोर्ट ड्यूटीज को कम किया गया था। Specified pig iron and steel products के ऊपर जो एक्सपोर्ट ड्यूटी थी उसको फिर से जीरो कर दिया गया था और कुछ आइटम्स जिनके ऊपर 58% की हमें ड्यूटी देखने को मिल रही थी उसको भी कम करते हुए हमने 30% के आसपास ड्यूटी को ले आए थे। एंड एज एक्सपेक्टेड तो जो इंडस्ट्री थी यहाँ पे उन्होंने इस पूरे के पूरे फैसले की बहुत ज़्यादा प्रशंसा करी, बहुत प्रेस करी। आपके सामने बहुत सारी कमेंट्री पेश करने वाला हूँ। India की जो स्टील एसोसिएशन है, that is Indian Steel Association, इन्होंने कहा कि जो यहाँ पे फैसला लिया गया है of the removal of iron ore, uh, duty and removal of levy on stainless steel, it will go a long way in correcting India's balance of trade, because हमारे जो एक्सपोर्ट्स हैं वो काफ़ी बढ़ जाएंगे। बल्कि जो आलोक सहाय जी हैं, who is the Secretary General of Indian Steel Association, इन्होंने कहा that decision to withdraw the export duty immediately once the inflation numbers came to reasonable levels shows the concern of the government to India towards common man and the industry. यानी कि एक बहुत ही ज़्यादा संतुलित फैसला लिया गया है, बिकॉज यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा जो आम आदमी है उसकी ज़रूरतों को भी ध्यान में रखा गया और साथ ही में इंडस्ट्री की जो रिक्वायरमेंट्स थी उनको भी ध्यान में रखा गया है। यहाँ पर भी आप देख पाएंगे दिलीप ओमेन जो कि प्रेसिडेंट हैं आईएसए के, उन्होंने भी कहा that this will re energize and further motivate the industry to move towards move forward with full confidence. बल्कि जो अभ्युदय जिंदल हैं, who is MD of Jindal Stainless Steel, उन्होंने भी कहा कि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर्स को अब यहाँ पे मौका मिलेगा to compete with global counterparties. And it is now being believed कि बिकॉज यहाँ पे इस ड्यूटी को हटा दिया गया है, so we have a great opportunity to export iron ore and steel to various countries, और वो भी एक ऐसे जंक्चर पे, बिकॉज अगर आप देखें तो हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्री को सपोर्ट की सख्त से सख्त ज़रूरत थी and the Indian government has actually come forward and supported the domestic industry. And इसका हमें जो परिणाम है वो देखना शुरू हो भी चुका है, बिकॉज China ने ये अनाउंस किया है that we are going to increase the imports of Indian iron ore after cut in the export tariff. आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे कि बिकॉज China में क्या है कि स्टील मेकर्स की प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी गिर चुकी है बिकॉज वहाँ पर कोविड के केसेज आ रहे हैं, इकोनॉमी उतनी सही नहीं चल रही है, उसकी प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी कम चल रही है and that is why this will increase the demand for the Indian ore. और जो रिड्यूस किया हुआ एक्सपोर्ट टैरिफ है इसके चलते china का जो डिमांड है इंडियन आयरन ओर की वो फिर से यहाँ पे एकदम से बढ़ सकती है। तो overall this is being hailed as a major major decision जो कि हमारी Indian Steel इंडस्ट्री के लिए एक बहुत ही बड़ा फैक्टर साबित होने वाली है। बाकी आप लोग क्या सोचते हैं इस पूरी की पूरी डेवलपमेंट के बारे में, डेफिनेटली बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप लोग अपने upsc cse की प्रिपरेशन को घर बैठ के करना चाहते हैं तो उस केस में GS courses, optional courses, CSAT courses आप लोग अपने घर बैठ के इसकी तैयारी कर सकते हैं यूजिंग Testbook SuperCoaching, जिसमें कि आपको सारे के सारे कोर्सेज अवेलेबल करवाए जा रहे हैं मात्र और मात्र तीस हज़ार रुपये में अगर आप लोग मेरा कूपन कोड anirudh यूज़ करते हैं। इसमें आपको india के सुपर टीचर से पढ़ने का मौका मिलेगा और साथ ही में मेरे द्वारा बनाया गया साइंस एंड टेक का कोर्स भी आपके लिए अवेलेबल करवाया जाएगा। Thank you so much for listening. Stay tuned.